साइंबावा नर्सिंग होम पर लापरवाही का बड़ा आरूप लगा है जहां अस्पताल में एक महिला को प्रसब के लिए साइंबावा नर्सिंग होम लाए गया था यहां इलाज की दौरान उसकी मौत हो जाती है मृतिक महिला डीडी नगर इलाके की रहने वाली थी जिसे इलाज के लिए अस्पताल लाए गया था ऐसे में अब महिला के परिजनों ने अस्पताल के डौक्टरों पर लापरवाही का आरोप लगाया है मृतिक महिला के जे ट्रवी शंकर्च और असिया का सीधा आरोप है कि अस्पताल किला पर वाही के चलते जच्चा और बच्चा दौनों की जान चली गई है परिजनों की माने तो महिला को डिलेवरी के लिए 20 नवंबर को समय दिया गया था जिसके बाद महिला को अस्पताल लाए गया जहां उसका इलाज शुरू हुआ और बिना डॉक्टरों के निर्देश की नर्स ने महिला को इंजेक्शन लगा दिया ऐसा आरोप लगाए गया है जिसके कुछ देर बाद ही महिला के मुझ से जाग निकलाया और उसकी दुखद मौत हो गई 36 गड़ के राइपुर से आपको पूरा मामला बता रहे हैं जहां प्रसप के दोरान महिला की मौत का मामला साथ गटना ऐसे हुई कि हमारी बहुरू रूटिनली चेक अप पे यहां आती थी यहां सुरू से चेक अप करा रही है इन्होंने कल की टाइमिंग दिया था कि डिलेवरी के लिए कल आये कल आनेक बाद ये क्या बोले कि पेट में बिलीडिंग और कुछ ऐसे हो रही है इसको सीजेरियन ही करना पड़ेगा पर ठीक है सीजेरियन कर दीजे इन्होंने एडमिट कर लिया बोला कि कल सबेरे सीजेरियन होगा सबेरे अब क्या हुआ नौ एक वज़े के आज पास कोई डाक्टर नहीं नर्स जो है इंजेक्शन लगा दिये इंजेक्शन लगाने के बाद हमारा पेसेंट गया ट्वालेट ट्वालेट में गया हम पे मुंघ में ज्था आए है और वहीं आंदे σबर खतम बाहत मैं मैं आया मेरे और को पता चला में में मेंजमेंट से पूछा तो पहले तो मेरे को दो गंटे गुम्राह करते रही कि दक्टर शेया नहीं है डक्टर इमर्जेंसी में है डक्टर बाहार करके Leлин मेंनें को इन्होंने बुला लिया मैं बोला कि डॉक्ल नर्स को हम लिखीत नहीं देते हैं। बढते हैं। वो तो बोल नहीं चार इंजेक्शन और अगर आपने इंजेक्शन बोला तो लिखी तुकित है कुछ नहीं लगता है इसा कुछ नहीं तो पता भी नहीं लगा दी इसका मतलब कि आपकी देखरेक में नहीं हो रहा है सब तो नर्सों के साबसे हो रहा है फिर आपका जरुद नहीं हो रहा है अगर ओर दूसरी बात है अगर आपने इंजेक्शन लगाए différents तो फर मेरे पेसेंट देखरेक कौन किया तो पूरा मामला आपको 36 गड़ के रायपूर से बता रहे हैं जहां साइम बावा नर्सिंग होम में बड़ी लापरवाही का मामला सामने आया है इससी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए समवादाता शुरीकान ते दू हमारे से जड़ गए हैं शुरीकान ची क्या है पूरा मामला जहां नर्सिंग होम साइम बावा नर्सिंग होम पर कई लापरवाही के आरूप लगे इसको लेकर क्या पूरी जानकारी मिल पाई है लिए और किस सामने के से लापरवाही की घची गई है क्या जानकारी है के शुरीकान पूरी घटना की जानकारी परीजनों ने पूरे मामले में जानकारी चाही तो लोग परीजनों का आरोप है कि डॉक्टर वहां पे देख रहे करने के लिए कोई नर्सिंग होग में कोई जो डॉक्टर उनको अटेंड कर रहे थे जो लगातार उसमहिला की निग्रानी कर रहे इतने दिनों से वह लगातार नहीं जाके कि अपने कौन तर्व लगाया था कितने लगाया था तो परीजन जो हमारे साथ बाच्चीस में बताया है तो यह जो नर्स बगा नहीं कि जणकारी तो नर्स लगाने की कहीं ना कहीं यह जो अस्पताल प्रबंधा ने, डॉक्टर नर्स का रहा थे। इतनी बड़ी घटना हुई है और परीजन लगातार यह कह रहे हैं कि अगर यहां पे अद्मिट किया गया है तो कोई डॉक्टर उनको अटेंट क्यों नहीं किया और जब इमर्जेंसी थी तो किसी डॉक्टर को क्यों नहीं गुला गया है तो यह इस तरह से पूरा जो मामला ह जो है हम जांट कर रहे हैं और पुलिस को भी हमने सहयोब करने की बात उन्होंने कहीं पुलिस भी वहां पे पहुंची हुई थी जिसके बात जो हम नामा हो रहा था परीजन और डॉक्टरों की बीच में बहुर शान्स हुआ है लेकिन कहीं न कहीं बड़ा सवाल जो है अब इसमें कौन इंजेक्शन लगना है कौन सी दवाईया देनी है वो सक जो है उस महिला के जो डायरी होती है उसमें नहीं लिख गया था जो महिला के जो जेट है उन्से हम बात के तो उन्होंने बताया कि डैथ जब उनकी जानकारी में जब हुआ तो रैपूर पूंचने जो नर्थ वहां चिती वह चार इंजेक्शन की बात कर रही थी और वह भी उसमें जीक्र नहीं था कि कौन से इंजेक्शन लगाना है क्या कुछ देना है तो इस तरह से जो परीजन है वो पूरी तरह से डॉक्टरों पर लापरवाही के आरोप लगा रहे हैं और उन्होंने जिलकुल शुरिकान तैसे में मामला बहुत गंभी इसलिए और हो जाता है कि मामले में लापरवाही की गई है और जच्चा और बच्चा दोनों की मौत हो गई है ऐसे में जब दौनों की मौत होई है तो प्रशासन जो अस्पताल प्रशासन है उसने इस मामले को लेकर कोई कमिट्री गठित की है या इस पूरे मामले को लेकर क्योंकि हमने इससे पहले बाय पूरे बयान सुनाई जो परिजन थे उनका कहना है कि सीधे तोर पर लापरवाही की गई है समय पर प्रसब नहीं कराए गया जो समय दिया गया था प्रसब के लिए इसके बाद ही प्रसब कराऊ गया और डॉंकटर उस दोरान मौझूद नहीं थे तो इस पूरे मामले को लेकर प्रषासनिक टूप से क्या रबाई की जाएगी डॉक्टर की लापरवाही को लेकर के बयान तो आया है इसको लेकर क्या संगैन में लिया जा रहे है का तो पार्य पवरे बिल्कुल, परीजल में अरूप लगा रहे हैं कि लापर भाही होई हलाकि वहस्टाल प्रबंधह स्सक्रायों नदे लिए थो ज the रेख रहे हैं-दो-जञाजन दे कैया। अलागि सहयोग करने की बात कर रहा है लेकिन सहयोग सिफ बोलने के लिए सहयोग की बात जा रही है और इसमें चाहती तो अस्पतार प्रबंदन में अधी तक जो हमें जानकारी है वो किसी कमेटी का कोई गठल नहीं किया है नहीं आगे इस मामले में किसे तरत कि जांच की पाल हैं जो खड़े होते हैं उनके जबाव आपसे आगे जानने की कोशिश करेंगे लेकिन इससे पहले अगर देखा जाए जिससे अस्पताल का है पूरा मामला है इसके पहले अस्पताल की क्या कुछ तिती रही है क्या पहले भी ऐसे कई आरोप लगे हैं इसको लेकर क्या था जानी रापूर का एक बड़ा चर्चित नर्सिंग हो मैं साही बापनर सिंग होम इससे पहले इस तरह की जो घटनाय है वो तो सामने नहीं आई है ऑश्पिटल के खिलाप लेकिन कहीं न कहीं जो हमने आज वहां पहुंचे थे वहां की जो इस्तिती हमने देखी पूरा जो देख रेक वो नर्स के भरोसे रहते हैं तो ये एक बड़ी लापरवाही क्योंकि अगर वहां पर प्रसव के लिए महिलाया जाती है और जच्चा और बच्चा दोनों की देख भाल की इसमें बहुत जरूरी होता है तो ऐसे में जो है डॉक्टरों को बड़े जो सिनिया डॉक्टर वहां समय समय पर जाना चाहिए मरीजों से मिलना चाहिए उनका हाल जो इलाज है उसको बहतर करनी चाहिए बीच बीच में जो नर्स हैं उनको भी इंस्ट्रक्शन देना चाहिए कि इस मरीज को कौन सी दवाई देनी है क्या कुछ आप ठीट कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं तो यह जो हमें जो जानकारी मिली यह उस ऑस्पिटल में बहुत ही कम द तरे की शटी होती है और जब उनके पडिबार के जो बिच्चा उने वाला होता हैं जो उनकी जच्छा होती हैं महिला होती है जब दानों की मौत हो गई है तो परिबार उरwo डगाएंगे जो की जांच का विश्या लेका लेकिन इस पूरे माामले को लेखर जो आस्पताल प की जच्चा का ल wooden की Moth होות यह तो ऐसे में परिजन लापरवाही का लग थार आ रोप लगा रहे हैं और हलकि समय जो हमें जानकारी मिल रही है उसमें दोनlectric ही पक्षों ने कारवाई नहीं करने की बात जो है आपस में की है लेकिन कर को अगने अगर और भीजाइन की तरहें हैं। कोई भी बात सामने नहीं आई है कि वो इस पूरे मामले में जांच हाला कि वो आप दरिकॉड जब हमने चर्चा करनी चाहिए तो उनका कहना था कि इस पूरे मामले को हम पुलिस को सहयोग करेंगे जांच के लिए और जो अपने इस तरह से जांच है वो करेंगे लेकिन अभी इसको लेकर हमारी निगाहें रहेंगी आप फिलाल के लिए शुरिकांत आपका जानकारी साजा करने के लिए बहुत शुक्रिया तो पूरा मामला आपको छत्तिसगर के रायपुर से बता रहे हैं जहां प्रसप्त के दोरान लापरवाही का मामला सामने आया है बता दें कि साहीं बावा नर्सिंग होम से लापरवाही का यह बड़ा मामला सामने आया है बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर पीड़ परिवार ने कई गम भीर आरूप भी लगाए हैं डॉंक्टरों के निर्देश के बिना नर्स ने इंजेक्शन लगाया ऐसा परिजनों का